हाय दोस्तों, इस वीडियो में हम बात करेंगे एक लीगल लैटिन मैगजीन की, जो भारतीय साक्ष्य अधिनियम के धारा 79 और धारा 114 के दृष्टांत ई से जुड़ा हुआ है। तो दोस्तों, यह जो लैटिन मैगजीन है omnia praesumuntur rite esse acta, इसका अर्थ यह होता है कि सभी कार्यों के बारे में सम्यक रूप से किए जाने की उपधारणा की जाएगी जब तक कि उसके विपरीत साबित न कर दिया जाए। यह जैसा कि आप जानते हैं, यह उपधारणा की बात करती है। कैसी कैसी उपधारणा? लीगल रिब्यूटेबल प्रिजम्पशन, यानी विधिक खंडनीय उपधारणा, मतलब ऐसी उपधारणा जिसे कि एक विधिक प्रमाण देकर उसका खंडन किया जा सकता है। और न्यायालय प्राइमा फेसी यही मानेगा, अगर कोई कार्य होता है और वह कार्य सरकारी अधिकारियों द्वारा उनके पद के अंतर्गत अगर किया गया है तो न्यायालय यही मानेगा कि ऐसा कार्य सम्यक रूप से, सही रूप से किया गया है, जब तक कि ऐसा कोई सबूत या साक्ष्य देकर उस, उसके विपरीत साबित नहीं कर दिया जाता। इन इंग्लैंड, इंग्लैंड में इसे अनुमान की नियमितता कहते हैं, प्रिजम्पशन ऑफ रेगुलरिटी। यह कहा जाता है कि अनुमान साक्ष्य का हिस्सा होता है। भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा उन्यासी इस सिद्धांत के बारे में बताती है और धारा 114 का दृष्टांत ई इसके बारे में बताता है। हर कोई चीज़ जो न्यायिक और पदीय कार्य में नियमित रूप से संपादित किए गए हैं और उन्हें न्यायालय अपने अनुमान में सही मानेगा जब तक कि इन्हें विपरीत परिस्थितियों द्वारा बदल नहीं दिया जाता। भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा उन्यासी और धारा 114 का दृष्टांत ये दोनों बात करते हैं न्यायालय की उपधारणाओं की। तो दोस्तों, जैसा कि कंक्लूजन इस मैगजीन का यही निकलता है कि कोई भी कार्य, कोई भी चीज़ जो न्यायिक और ऑफिशियली मतलब पदीय कार्य में नियमित रूप से संपादित किया गया है और न्यायालय अप के सामने अगर वह पेश होता है तो न्यायालय प्राइमा फेसी अपने अनुमान में उन्हें क्या मानेगा, सही मानेगा, जब तक कि विपरीत परिस्थितियों द्वारा इन्हें बदल नहीं दिया जाता। तो दोस्तों, इसका अर्थ आप समझ ही गए होंगे। अब हम बात करेंगे कुछ केसेज की, और <clears throat> केसेज की बात करने से पहले थोड़ा और समझ लेते हैं। यह उपधारणा खंडनीय विधिक उपधारणाएं होती हैं। थोड़ा सा हम बात करेंगे सेक्शन 79 की। 79 यह कहता है कि न्यायालय हर ऐसी दस्तावेज का असली होने की उपधारणा करेगा। क्या करेगा? उपधारणा करेगा जो ऐसा प्रमाण पत्र, प्रमाणित प्रति या अन्य दस्तावेज होना तात्पर्य है जिसका किसी विशिष्ट तथ्य की साक्ष्य के रूप में ग्राह्य होना विधि द्वारा घोषित है।
कुल मिलाकर दोस्तों मतलब यही निकलता है कि अगर वह न्यायिक या पदीय कार्य द्वारा अगर नियमित रूप के भीतर किया गया है तो न्यायालय प्राइमा फेसी उसे सही माने जाएगा कि वह सही रूप से किया गया था। केस देखेंगे बैंक ऑफ बिहार बनाम Mahavir Lal A I R nineteen sixty four का यह केस है। इसमें कहा गया कि जहाँ किसी न्यायालय के निर्णय में कोई कथन आता है कि कोई घटना उसके समक्ष घटी है या नहीं, उस कथन को मामूली तौर से किसी पक्षकार द्वारा चुनौती दिए जाने की अनुज्ञा मतलब परमिशन नहीं दिया जाएगा जब तक कि मुकदमे के दोनों पक्षकार सहमत न हों, वह कथन गलत है या नहीं। न्यायालय यह स्वयं मान ले कि वह कथन गलत था। तो दोस्तों इस केस में भी यही कहा गया कि न्यायालय प्राइमा फेसी सही ही मानेगा जब तक विपरीत परिस्थितियों द्वारा उसे बदल नहीं दिया जाता। आगे देखेंगे नसीम बानो बनाम state of UP A I R nineteen ninety three. अध्यापकों की नियुक्ति क्योंकि कानूनी नियमों से नियंत्रित होती है, इसलिए अभी एक ऑफिशियल एक्ट है और इसके लिए विनियमितता की उपधारणा की जाएगी। मतलब इसके लिए भी उपधारणा किया जाएगा कि जो अध्यापकों की नियुक्ति होगी और जो व्यक्ति इनकी नियुक्ति करता है, अगर वह मामला केस केस वह मामला कोर्ट में जाता है तो न्यायालय प्राइमा फेसी यह यह मानेगा कि जो जिन्होंने अपॉइंटमेंट, जिन्होंने टीचरों की नियुक्ति की है वह सही रूप से किए होंगे जब तक कि विपरीत परिस्थितियों द्वारा उन्हें बदल नहीं दिया जाता। लास्ट केस देखेंगे दोस्तों, Tarak versus Surti A R A I R nineteen ninety seven. उन दस्तावेज के बारे में सही होने की उपधारणा की जाती है जो लोक अधिकारियों द्वारा अपने कर्तव्यों के सम्यक निर्वहन में नियमों की अपेक्षा अनुसार तैयार की और रखी गई थी। तो दोस्तों इस मैगजीन का अर्थ यही निकलता है कि न्यायालय प्राइमा फेसी यही मानेगा कि अगर कोई कार्य या, या फिर अगर कोई चीज़ या फिर कोई घटना अगर सरकारी अधिकारियों द्वारा उनके पदीय कार्य या फिर न्यायिक कार्य के भीतर अगर किया गया है तो न्यायालय उन्हें प्राइमा फेसी सही ही मानेगा जब तक कि विपरीत परिस्थितियों द्वारा उन्हें बदल नहीं दिया जाता। Thank you दोस्तों।